तो आज हम हेल्दी और डिलिशेस प्रूट का जूस बनाएंगे जो कि हैं खर्बुजा या फिर से अब मस्क मिलं भी बोल सकते हैं बहुत ही जाथ हेल्दी और रीच होता है और बनाने भी आसान होता है तो चले स्टार्ट करते हैं यहां है खर भुजा का मिल्ट्शे पिए जूस बोल सकते हैं जाथ हो तो यहां पे एकदम शाइए तरीके से बना रहें हैं तो यहां पे हमने खर्बुजा लिया है फ्रेशोह्त्री में लिया है घार अ पे लिए है तो यहां पे खाल में भाध गरशroad्य क्र जूशोयल इंब् हम सबसे पहले कर भूजा अच्छे से कट करके लेंगे तो इस तरह से हमें कर भूजा कट करके लेना है यह शेप में कर भूजा के कटोरी बनाएंगे और इसके अंदर हम जूस एड़ करेंगे तो अभी हम इसके अंदर के सीट्स पूरे निकाल लेते इस तरह से कि अधिया है तो इसे हम एक चम्मस के हेल्ट से सीट्स को इसे बाहर निकाल लेंगे तो यहां पर देख सकते हैं कितना जूस है इसके अंदर और अभी गर्मी की सेजन में तो यह हर जगा अवेलेबल लेता है आप इसे चील करके इल्फ्रेशीम जूस पीसकते हैं अच्छे से और हेल्दी बरहता है बहुत ज्यादा तो यहां पर हमने सारे सीट्स निकाल है यह देखें तो यह से रखते साइट में और इसी तरह इसमें से भी सारे सीट्स निकल लेते तो फ्रेंड्स यहां पर हम यह खर्बुजर की टोकरी खाली करेंगे तो हम यहां पर सारा पलपे से निकल लेंगे इसके अंदर से काई रफ इस तर से कि debating यहाँ पर देख सकते हमने सारा पलपं इसके हम देया इस तरह से BCE करने हैं और हम रख दे साइड में और यहाँ पर हमें इस ढकन का यूज़ करना है तो इसके हमें से बल्पं निकाल लेते हैं आघसी से अच्छे से तेमें निकालेंगे इस तरह तो यहां पर देख सकते हैं हमने धकन को भी खाली कर दिया है तो हम इस तरह से टोकरी बनाने हैं तो यह देखें यहां पर रेडियो हो चुका है अब हम नेक्स प्रोसेस करते हैं तो फ्रेंज यहां पर हम कुछ पल्प का बारिक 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 चॉप करेंगे टोकरी में डाल और कुछ पल्प का हम शेक बनेंगे तो फ्रेंट्स यहां पर अब देख सकते हैं हमने खरबुजबारिक अच्छे से चॉप कर लिया है अब हम इसे एक बाउल में डाल देते हैं हम आदे हम अखर चॉप करका हैं और इसे हम रखेटे सबने हैं है तो फ्रेंट्स यहां पर मेंने सबरी कर दाल देंगे जो हमने बचा के ही कि रखा था तो बहुत ही जादा दूसी है ऐर देखे है है कि अजिए और टाल दिया इस धैन दर हम कुछ ऐस कुउल लीम ऑ तो यहां पर हम चीने एड़ करेंगे, टेस्स के अकॉर्डिंग, वैसे तो कर्भु जा मिटा ही रहता हैं बड़ थोड़ा सा टेस्स के साब से, तो मैं यहां पर लगबग तीन चमज चीने एड़ कर रहे हूं, और साथ ही हां पर जाएंगे यह थंदा वाला दूर, एक कप, तो यहां पर देख सकते हमारा जूस रेड़ी है बहुत ही ज्यादा आछे से बनाए और कलर भी बहुत ही बढ़ी आया है यह देखें तो फ्रेंज यहां पर देख सकते हैं आप सारे प्रिपेशन हो चुके और यहां पर हमने एक खरबूजा की टोक्री ली है तो अभी हम स्टार्ट करते हैं मस्त शाई वाला जूस बनाना तो सबसे पहले हम डालते हैं इसके अंदर एक खरबूजा जूस बस थोड़ा ही डालना है फिर इसके साथ में डालेंगे चॉप खरबूज यह बिच बिच में खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टिग और अच्छा लगते हैं इसे हम पोरे डाल लेते हैं या तो छी थोड़ा हम गार्णिश के लिए बचा के रख सकते हैं इस तरह से साथ हम डालेंगे कुछ रा कि आप अपने पसंद के डायफॉर्स आइड कर सकते हो एक दम अमेजिंग रेसिपी है और रिफ्रेशिंग समर सेजन में इस दीखें और इसमें जाएंगा ऐस क्रीम या तो यहां पर मैंने यह वैनिला ऐस क्रीम गिया है आप अपने पसंद कर लें सकते हो बट वैनिला कि इस तरह से तो यहां पर हम थोड़ा गार्निश के लिए भी यूज करेंगे तो इसमें से हम वादा डाल देते हैं कि देखें यह में है और फिर इसमें जाएंगा के जूस या शेक है वाव और फिर से यहां पर जाएंगे कुछ ड्राइफ्रूट्स तब रहा है ना अमेजिंग क्या है तो यहां पर हम डालेंगे कुछ कैश्यूट्स अब जितना ज्यादा ट्राइफ्रूट्स जालेंगे उतना रीच और शाई बनेंगा यह हमारा खर्पुजा जूस इस तरह से और फिर लास में जाएंगा फिस्ताशू हम जब भी बॉंबे में जाते हैं तो आप एक जूस सेंट्रें तो आप यह मिलता है तो इसे हम घर पी आसान तरी किसी बना सकते हैं और फिर थोड़े हम डालते खर्पुजा तो थोड़ा सा एस क्रीम तो फ्रेंज्स यहां आप यह देख सकते हैं हमारा शाही और रिच खर्पुजा जूस एकदम रेडी है तो यहां पर देख सकते हैं हम इसे ऐसे डख के भी रख सकते हैं यह देखें वाव इतना अमेजिक्टाशू आप लग रहे है ना तो यहां पर पूरा चीरी है अब हम इसके अंदर डालते हैं स्ट्रॉंग और फिर आथी है टेस्ट की बारी तो इसे अब हम ट्राइ करेंगे यह देखें कितना अमेजिक्टाशू बना है एकदम रिफ्रेशिंग और डिलेशिस बनाए और एकदम शाई इसे थोड़ा हम टेस्ट करके देखते हैं खाके इसे एकदम ट्राइफूट से बढ़ा पड़ा पड़ा पाव बहुत जादा टेस्टी और अमेजिंग बना है आप इसे इस समर सेजर में ज़रू ट्राइ करे तो फ्रेंड्स ए मस्क मिलन जू सब गरपे बना के उन्जाई करें और आपकी कमेंट इची कमेंट स्वाक्स में शेयर करें और अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लिस लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकदम ना भूले पिर मिलते और नेरी स्विक साथ दब तक लिए थेंक्यू बाबाए